नमस्कार दोस्तों, Lalita ki Rasoi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, कुशल से होंगे। फ्रेंड्स, मैं आज फिर आई हूँ अपनी एक नई वीडियो के साथ और आज मैंने बनाए हैं ब्रेड क्रम्स के नमकीन और जो खाने में बहुत ही tasty और बहुत ही अच्छी बनी है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। जब भी हम कोई डिश बनाते हैं ब्रेड से तो ये हमारे bread Ke Tukde बच जाते हैं जो साइडों में से निकलते हैं। तो आज मैं आपको इन्हीं से ही नमकीन बनाना बताऊंगी। और अब सबसे पहले हम देख लेते हैं मैंने क्या क्या लिया है। ये मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं, दो टेबल स्पून मैंने बेसन लिया है। बेसन हम और भी ले सकते हैं अगर हमें आवश्यकता पड़ेगी। और ये मेरे bread Ke Tukde हैं, इनकी कोई भी एक मात्रा नहीं है, बस ये मैंने ऐसे ही ले लिए हैं अंदाजे से। और सबसे पहले हम अपने ब्रेड को पीस लेंगे और आलू को भी मिक्सी में पीस लेंगे। और देखिए आलू को मैंने पहले कद्दूकस कर लिया था, फिर मैंने इन्हें मिक्सी में पीस लिया। और फ्रेंड्स जो हमारे आलू है ना एकदम से स्मूथ हो गए हैं और ये मैंने ब्रेड पीसी है तो ब्रेड भी हमारी एकदम से ही बारीक हो गई है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इन आलू को मैंने एक बड़े बर्तन में निकाल लिया और इसमें मैंने ब्रेड क्रम्स डाल दिए और डेढ़ दो टेबल स्पून ही मैंने इसके अंदर बेसन डाला है। देखिए बस ऐसे ही दो टेबल स्पून लिया है। और अब इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक और ये हींग डाल रही हूँ। हींग डालनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि हींग से नमकीन के अंदर एक बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और ये थोड़ी सी हल्दी डाली है मैंने इसके अंदर। फ्रेंड्स जो हमारी लाल मिर्ची थी उसे मैंने पानी में डाल के रख दिया था और उस पानी को मैंने छान लिया है और इसे इसमें डाल दिया क्योंकि नहीं तो हमारे बीज आ जाते हैं इसमें। और देखिए अब एक टेबल स्पून ही मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल लिया है। सरसों का तेल नहीं डालेंगे, नहीं तो उससे अच्छा टेस्ट नहीं आता फिर नमकीन के अंदर। और इन सबको हम अच्छे से मिला देंगे। और जो हमारा ये सब सामान है ना, इसका हमें एक स्मूथ बैटर बनाना है, बिल्कुल भी टाइट नहीं बनाना। हम इस सबको बहुत अच्छे से मिला लेंगे। और देखिए मैंने तीनों चीज़ों को अच्छे से मिला दिया। इसका बस हमें यही ध्यान रखना है कि हमें इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करना है। ये बिल्कुल भी टाइट नहीं होना चाहिए। अगर ये टाइट हो गया तो हमारी मशीन में से नहीं निकलेगा। और देखिए हमारा डो बन के तैयार हो गया है। और ये मुझे हल्का सा टाइट लग रहा है क्योंकि हमारी ब्रेड अभी फूल जाएगी थोड़ी, तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ले लिया। और देखिए एकदम से मुलायम डो बनकर तैयार हो गया है इसका।
और ये आपको देखिए मेरे हाथ से पता लग रहा होगा कि कितना मुलायम है। और अब मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया अपने हाथ के ऊपर और इसे कड़ा, इसे थाली में लगा के और हम अच्छे से मसल लेंगे। इसको चिकना बनाना है हमें आटे को बिल्कुल। हमारे जितना चिकना हमारा आटा बनेगा, जितना चिकना डो बनेगा ना, इतनी अच्छी हमारी फिर नमकीन बनेगी। और इसको हम ढक के एक तरफ रख देंगे। और अब मैंने ले लिया है ये नमकीन बनाने की मशीन, जो मेरी छोटी सी मशीन है मेरे पास। और इसको अच्छे से हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और जो हमारा इसका अंदर वाला हिस्सा है इसे भी हम ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। और देखिए ये नमकीन मैं आज आपको कद्दूकस में भी बनाने सिखाऊंगी। तो जो मेरा कद्दूकस का बारीक वाला हिस्सा है तो उसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया। और अभी मैंने कढ़ाई में ऑयल रख दिया गर्म होने के लिए। और इतने अपनी ये बैटर को मशीन के अंदर रख लेते हैं। और हाथ को मैंने चिकना कर लिया। और देखिए हमारा कितना सॉफ्ट बना है ये डो हमारा, आपको दिख ही रहा होगा। और एकदम से मुलायम बनाया है मैंने ये। और इसका एक लंबा रोल बना लेंगे और मशीन में रख लेंगे इसे। और देखिए जो सबसे बारीक जाली है मैंने वो वाली जाली ली है और इसे इसके अंदर सेट कर दिया। और देखिए अभी थोड़ा सा बैटर लिया मैंने, इसका थोड़ा लंबा रोल बना के इसको इसके अंदर रख दिया और थोड़ा सा बैटर और डाल देंगे इसमें। और अब इसका पेंच लगा देंगे हम अच्छे से, इसे बंद कर देंगे। और ऑयल हमारा गर्म हो गया है और देखिए अब इसको हम सावधानी से डालेंगे। और हो सके तो आप मुंह से फूंक मारते रहें क्योंकि इसकी बहुत तेज़ हीट हमारे हाथ पे लगती है। और एक बार में जितनी सेल हमारी आएगी इतनी हम इसके अंदर डाल लेंगे। और देखिए झाग आने स्टार्ट हो गए हैं। और हमारे जब झाग कम हो गए हैं तो तब मैंने इसको पल-, पलट दिया। देखिए जब झाग कम होंगे तभी हम इसको पलटेंगे, अगर फुल झाग आते रहेंगे तो हम इसे नहीं पलटेंगे। देखिए फ्रेंड्स हमारी ये नमकीन दोनों तरफ से सीख कर तैयार हो गई है। हम इसे निकाल लेंगे। और मैंने निकाल के इसे एक जाली के ऊपर रख लिया है ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है सारा निकल जाए। और ऐसे ही हम अपनी सारी नमकीन बना लेंगे। और देखिए हमारी ये सारी नमकीन बनकर तैयार हो गई है। मैं आपको कद्दूकस से मैंने नमकीन कैसे बनाई है वो बनाना बताती हूँ। फ्रेंड देखिए मैंने थोड़ा सा बैटर लिया और कद्दूकस को ऐसे मैंने कढ़ाई के ऊपर रख दिया है। इसको मैंने हाथ में लिया हुआ है और हम बार-बार इसको हाथ को उठाएंगे और इसके अंदर ये हम कद्दूकस करेंगे। और देखिए हमारी कितनी अच्छी नमकीन इसमें से नीचे गिर रही है। और ये भी बहुत tasty बनी है। दोनों नमकीन का टेस्ट एक जैसा ही है, जो मैंने मशीन से बनाई है उसका भी और इसका भी। और जितनी नमकीन हमारी एक बार में आई है इतनी ही हम कढ़ाई में डाल देंगे।
कितनी अच्छी नमकीन बनकर तैयार हुई है हमारी। अब ये अच्छे से सिक गई है तो इसे निकाल लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, अब मैंने आपको आज दो तरह से नमकीन बनानी बताई है, मशीन से और कद्दूकस से। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। और देखिए हमारी नमकीन बनकर तैयार है। इसमें कुछ मसाले मिला लेते हैं, लेकिन उससे पहले मैं इसे तोड़ के थोड़ा बारीक करूँगी। और देखिए ये वाली नमकीन भी बहुत अच्छी बनी है, पर थोड़ी सी डार्क सिक गई है ये। और इसको मैंने तोड़ के इसको बारीक कर लिया। देखिए कितनी अच्छी भुजिया हमारी बनकर तैयार हुई है। और अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा काला नमक, और इसमें मैंने थोड़ा सा पिसा हुआ पुदीना डाला है और काला नमक डाला है, क्योंकि मिर्च तो मैंने इसमें पहले से ही अंदर डाल दी थी। और इसको अच्छे से मिला देंगे।
और फ्रेंड्स, मसाले आप अपनी इच्छा अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कई लोगों को तेज़ मिर्ची पसंद होती है, कईयों को हल्की पसंद होती है। इसमें मसाले आप अपनी इच्छा अनुसार ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और देखिए मैंने इसे बाउल में ले लिया है सर्व करने के लिए। और बची हुई नमकीन को आप किसी डब्बे के अंदर स्टोर कर सकते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छी भुजिया बनकर तैयार हुई है। मेरी इस वीडियो को देखने के बाद आप ये तो ज़रूर सोच रहे होंगे कि आगे से जो हमारी ब्रेड बचेगी या ब्रेड के बचे हुए टुकड़े होंगे उन्हें हम फेंकेंगे नहीं, हम भी ये नमकीन एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे। और फ्रेंड्स, मेरे घर में तो ये नमकीन सबको बहुत पसंद आई है और मैं आशा करती हूँ जब आप ये नमकीन बनाएंगे तो आपके घर में भी ये नमकीन सबको बहुत पसंद आएगी। और फ्रेंड्स, आप इतना कीमती समय निकाल कर मेरी वीडियो को देखते हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबा देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और मैं आपसे अपने अगली वीडियो में फिर मिलती हूँ, तब तक के लिए नमस्कार।